Hello friends, welcome to study to learn. आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं विश्व के भूगोल का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि है जलमंडल। ठीक है, तो जलमंडल से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, जो एग्जाम्स के अकॉर्डिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो उनको हम डिस्कस इस वीडियो में करने वाले हैं। ठीक है, आपको इससे रिलेटेड अगर पीडीएफ चाहिए हो, इस वीडियो से रिलेटेड और अदर कोई टॉपिक से रिलेटेड भी आपको पीडीएफ चाहिए हो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम जो लिंक होता है, आप जाके वहाँ से पीडीएफ ले सकते हैं। ठीक है, और ये पूरा जो आ, आप कहेंगे तो इस वीक को सारा का सारा जो हम विश्व का भूगोल को कवर करेंगे। ठीक है, इस वीक में आप जो सीरीज़ देखेंगे वो विश्व के भूगोल की सीरीज़ को देखेंगे। ठीक है, तो हम आज यहाँ पर जलमंडल को डिस्कस करने वाले हैं। इससे रिलेटेड जो पहला क्वेश्चन बनता है जलमंडल से रिलेटेड, तो वो ये बनता है कि संपूर्ण पृथ्वी के कितने भाग पर जलमंडल का विस्तार है। ठीक है, पूरी जो पृथ्वी है, जो पूरी हमारी धरती है, ठीक है, वर्ल्ड जिसे हम कहते हैं, तो यहाँ पर जो जलमंडल वाला जो एरिया है, जहाँ पर कि पूरा पानी फैला हुआ है, पानी ही पानी है, तो वह कितने एरिया में, ठीक है, संपूर्ण पृथ्वी के कितने भाग पर, तो यानी कि कितने एरिया पे जल है, ठीक है, यानी कि पानी फैला हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 71%। ठीक है, कितना परसेंट? 71%, यानी कि इकहत्तर प्रतिशत जो है वो जल से फैला हुआ है पूरी पृथ्वी पर। और इसमें जो स्वच्छ जल की अगर बात करें, स्वच्छ जल या मीठा जल जो है वो कितना प्रतिशत है, ठीक है, जल राशि का कितना भाग जो है वो स्वच्छ जल का या मीठा जल का है, जो पीने योग्य जो पानी होता है, तो वो सिर्फ 2.5% भाग। ठीक है, इतना ही जो पानी है वो कितना कैसा है, स्वच्छ जल या मीठा जल उसको कहते हैं। फिर आएगा इसमें अगला क्वेश्चन, महासागरीय जल के गुण कौन से होते हैं? तो ठीक है, जो महासागर जो होता है तो उसके जल के कैसे गुण होंगे, ठीक है, क्या उसमें कह सकते हैं कि उसकी खासियत होगी उस महासागर के जल की। ठीक है, तो महासागर जो हमारे हैं उसमें आपको तापमान देखने को मिलेगा और लवणता, ठीक है, नमकीन पानी होता है और तापमान के अकॉर्डिंग आप देखेंगे कि कहीं किसी महासागर का तापमान मतलब उसके कम होगा तो कहीं पर ज़्यादा होगा, तो इस तरीके से आप वहाँ पर तापमान भी जो महासागर होते हैं वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और साथ में लवणता यानी कि बहुत ही ज़्यादा लवण यानी कि नमक वाला पानी आपको देखने को मिलेगा। फिर है जलमंडल का वह बड़ा भाग जिसकी कोई निश्चित सीमा ना हो, क्या कहलाता है? ठीक है, तो ये महासागर कहलाता है, जिसकी कोई सीमा नहीं होती है। जलमंडल का बहुत बहुत बड़ा भाग जहाँ पर बहुत बड़े एरिया में, बहुत ही ज़्यादा बड़े एरिया में क्या फैला हो, पानी फैला हो, तो उसको क्या कहते हैं, महासागर उस भाग को हम कहते हैं।
फिर है इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, जलमंडल का वह बड़ा भाग जो तीन तरफ से जल से घिरा हो और एक तरफ से स्थल यहाँ पर होगा, स्थल से घिरा हो, ठीक है, किससे? स्थल से, यानी कि भूमि से, भूमि वाले एरिया से जुड़ा हुआ हो, तो उसको क्या कहते हैं, वो क्या कहलाता है? प्रायद्वीप कहलाता है। यदि वो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ होगा तो आप देखेंगे कि बहुत सारे जो हमारे महाद्वीप हैं, जैसे हम अब भारत वाला जो एरिया है वो इस तरीके से है, आप देखेंगे, ठीक है, मैप में, तो इस तरीके से भारत का नीचे वाला जो एरिया है, साउथ इंडिया वाला जो भाग है, तो यहाँ से भी आपको यहाँ पे भी महासागर देखने को मिलेगा, यहाँ पे भी आपको महासागर और यहाँ पे भी आपको महासागर इस तरीके से देखने को मिलेगा। यानी कि तीनों तरफ से क्या है, पानी है, और ऊपर का जो एरिया है, ठीक है, जो ऊपर वाला एरिया है तो वहाँ पर वो स्थल मंडल से जुड़ा हुआ है, यानी कि भूमि से, जो प्रॉपर भूमि है वहाँ से जुड़ा हुआ है। बाकी तीनों तरफ से किससे जुड़ा हुआ है, वो पानी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। वैसे ही आप अफ्रीका को भी देखेंगे तो इस तरीके से काफ़ी जगह है जहाँ पर कि आपको तीन तरफ से पानी और एक तरफ से भूमि से जुड़ा हुआ जो एरिया होता है, वो भाग होता है, तो उसको क्या कहते हैं, ठीक है, उस जगह को कहते हैं प्रायद्वीप, ठीक है, क्या कहेंगे, प्रायद्वीप वो कहलाया जाएगा। फिर इसमें अगला क्वेश्चन देखिए, समुद्र के स्थलीय भाग में प्रवेश कर जाने पर जल का जो क्षेत्र बनता है वो क्या कहलाता है, ठीक है। समुद्र के स्थलीय भाग में प्रवेश कर जाने पर, यानी कि जो समुद्र है वह स्थल की तरफ जा रहा है, भूमि की तरफ बढ़ रहा है, इस तरीके से यहाँ पे, यहाँ से पानी आ रहा है स्थल की तरफ को, समुद्र का पानी, ठीक है, नीचे से ऊपर की ओर या यहाँ साइड से भी कहीं पे, तो इस तरीके के जो एरियाज होते हैं तो उसको कहते हैं खाड़ी, ठीक है, वो खाड़ी कहलाई जाती है वो जगह जहाँ पर समुद्र का पानी भूमि की तरफ बढ़ रहा हो, ठीक है। फिर अगला है इसमें, किस झील की लवणता सबसे अधिक है, कौन सी झील है जिसकी लवणता, जिसका पानी बहुत ही ज़्यादा नमकीन है, तो ये है तुर्की का वान झील, ठीक है, तुर्की का वान झील जो कि 330% इसमें लवणता पाई जाती है, ठीक है। तो आपको मैप में आप इसको देख पाएंगे, तुर्की का जो वान झील है। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में कितने महासागर हैं? तो दुनिया में पूरे वर्ल्ड में 5 महासागर हैं, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर और दक्षिण महासागर, ठीक है, ये 3 महासागर हैं पूरे अर्थ पे। फिर है इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा गर्त कहाँ है? ठीक है, प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा गर्त, गर्त कहेंगे गहराई वाला क्षेत्र, ठीक है, जो गहरा होगा, सबसे गहरा क्षेत्र कौन सा है प्रशांत महासागर का? तो देखिए ये गुआम द्वीप के समीप स्थित मेरियाना गर्त है, ठीक है, सबसे गहरा गर्त, सबसे ये दुनिया का भी जो है सबसे गहरा गर्त इसको कहते हैं मेरियाना गर्त को, जो है कि गुआम द्वीप के समीप है। इसकी गहराई है 11,033 मीटर, कितनी है? 11,033 मीटर इसकी गहराई है।
फिर इसमें प्रशांत महासागर की आकृति किस प्रकार की है? तो जो प्रशांत महासागर है वो त्रिभुजाकार है, कुछ इस तरीके से आप अर्थ का जो मैप देखोगे तो आपको उसमें त्रिभुजाकार दिखाई देगा, ठीक है। जो प्रशांत महासागर है उसका जो आकार है वो। फिर है प्रशांत महासागर की प्रमुख विशेषता, तो प्रवाल भित्तियाँ यहाँ पर पाई जाती हैं। प्रशांत महासागर में बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रवाल भित्तियाँ जो होती हैं, ठीक है, तो वो पाई जाती हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पिक्चर दिखेगी साइड में, तो आप उसको देखेंगे कि प्रवाल भित्तियाँ किसे कहते हैं। तो जो पानी के अंदर छोटे छोटे पौधे से होते हैं, फूल से भी होते हैं कुछ कुछ, ठीक है, कलरफुल भी होते हैं प्रवाल भित्तियाँ, और कुछ बिल्कुल न्यूड कलर में भी होती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे तो प्रशांत महासागर की जो एक बहुत ही प्रमुख विशेषता है वो प्रवाल भित्तियाँ की है, क्योंकि यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। फिर है नेक्स्ट, संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कौन सी है? तो ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, ये सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है पूरे वर्ल्ड की, पूरे संसार की, ठीक है। फिर है दक्षिणी अटलांटिक महासागर में प्रमुख ज्वालामुखी द्वीप कौन से हैं? तो दक्षिणी अटलांटिक जो महासागर है ज्वालामुखी द्वीप, उसमें बरमुंडा है, बरमुंडा प्रायद्वीप एवं Ascension, Tristan da Cunha, Saint Helena, Goa तथा पोएट द्वीप, ठीक है। ये दक्षिण अटलांटिक महासागर के प्रमुख ज्वालामुखी द्वीप हैं, ठीक है, ज्वालामुखी वाले द्वीप हैं ये। फिर है हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मेडगास्कर जो है वो हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है। फिर है मेडगास्कर के पूर्व में कौन सा द्वीप है? पूर्व दिशा इस तरफ को होती है, तो मॉरिशस द्वीप आपको देखने को मिलेगा, आप मैप में देखेंगे तो। फिर है इस महासागर में कितने वास्तविक तटवर्ती सागर हैं, ठीक है। तो जो हिंद महासागर है वहाँ पर आपको तटवर्ती जो सागर देखने को मिलेंगे वो दो हैं, लाल सागर और फारस की खाड़ी, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, डियागो गार्सिया द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो ये हिंद महासागर में है, डियागो गार्सिया द्वीप, इस नाम से ये द्वीप है जो कि हिंद महासागर में है। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो ये प्रशांत महासागर है जो सबसे बड़ा है। और विश्व का सबसे छोटा महासागर तो हिंद महासागर सबसे छोटा महासागर है। फिर अगला क्वेश्चन, विश्व में दूसरे स्थान पर सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो अटलांटिक महासागर, ठीक है। प्रशांत महासागर के बाद अटलांटिक महासागर दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा है। फिर आगे इसमें देखेंगे अग्निवलय की उपस्थिति कौन से महासागर में पाई जाती है? अग्निवलय तो प्रशांत महासागर में पाई जाती है। फिर अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग कौन सा है? ठीक है, तो ये अटलांटिक महासागर की बात हो रही है, तो ये प्यूर्टो रिको ट्रेंच, ठीक है, प्यूर्टो रिको ट्रेंच नाम से अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा वाला जो भाग है वो है। फिर है इसमें next question, the great ocean trade route किस महासागर से गुजरता है? तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर से, ठीक है, the great ocean trade route.
ये उत्तरी अटलांटिक वाले महासागर से ये गुजरता है। फिर नेक्स्ट आएगा बरमुडा जो त्रिभुज है वो किस महासागर में है, ठीक है, बरमुडा त्रिभुज उत्तरी अटलांटिक महासागर में है। अब देखिए सबसे लवणीय जो सागर है वो कौन सा है, तो ये लाल सागर है सबसे लवणीय, ठीक है। ला यहाँ पर सागर की बात हो रही है, तो सबसे लवणीय सागर जो लाल सागर है। फिर है, फिर इसमें अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, यहाँ पर ये क्वेश्चन शायद कंप्लीट टाइप नहीं हो सका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें, सारगेसो सागर का सर्वप्रथम किसने देखा था? सारगेसो सागर को किसने सबसे पहले देखा था, ठीक है, तो स्पेन के नाविकों ने देखा था सारगेसो जो आ, सागर था, ठीक है, तो ये उत्तरी अटलांटिक में है, ठीक है, उत्तरी अटलांटिक वाले सागर में ये सारगेसो सागर है, ठीक है। फिर है सारगेसो सागर को किस रूप में पहचाना जाता है, तो महासागरीय मरुस्थल के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विश्व के भूगोल से रिलेटेड, जलमंडल इसका टॉपिक था। वीडियो पसंद आया हो, जानकारी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल पे नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।